नमस्कार दोस्तों सौगत आपका इंडियन फार्मर में दोस्तों आज हम बात करने वाले एक खतरनाग रोग के बारे में उस रोग का नाम है लीफ कर्ल दोस्तों लीफ कर्ल को प्लोट में आपके जब आता है तो कैसे पहचानना है उसके उपर रोक थाम कैसे करना है और हमारे plot में इसका बहुत ज़्यदा spread होता है तो plot पूरा तहस नएस हो जाता है तो leaf curl के बारे में आज हम डीटेल में जानकारी दोस्तों लेने वाले हैं जो भी हमारे चैनल पे नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल ऐकों दबाना ना भूलिएगा तो यहाँ पे सिमला मिर्च का plot है तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि यह leaf curl जो है कहा कहा ज़्यादा तर आता है यह सिमला मिर्च में आता है और टोमैटो में बहुत ज़्यादा तेजी से आता है उसके अलावा कई सारे फसले ऐसी है बड़े बड़े पत्तिया भी जिसमें होती है वहाँ पे सब जगा पे leaf curl आता है तो धीरे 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 वह बढ़ता जाता है और leaf curl का transmission जो है virus में हो जाता है तो जब leaf curl हो जाता है तभी हम लोगों को plot में रोक थाम करना बहुत ज़रूरी हो जाता है तो देखे थोड़ा सा में आपको एक difference बताना चाहूँगा कि यह जानना बहुत ज़रूरी है leaf curl के बहुत अलग-अलग नाम है जैसे कि leaf curl को बोकडा कहते है चुलडा मोलडा कहते है और वो सिकड़न पत्ती रहती है ऐसे कुछ नाम अलग-अलग रहते है तो थोड़ा सा फर्क में बताना चाहूँगा कि thrips का जो पौधा रहता है उसको leaf curl नहीं समझना है जो virus का पौधा रहता है उसको भी leaf curl नहीं समझना है leaf curl अलग है, thrips अलग है, virus अलग है तो सबसे पहले मैं thrips का बताता हूँ thrips क्या आता है, जब thrips आता है तो नई पत्तिया फुटने वाली है वो सिकड़ जाती है उपर की तरप और नीचे वाली पत्तिया जैसे थे अब जैसे थे वतलब fresh रहती है उसके बाद जब virus आता है तो पूरा पौधा जो एक खराब हो जाता है जैसे कि रुख जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यह virus का example है, पूरा पौधा है जहाँ पर रुख गया है totally यह देख सकते हैं, और यह एक idle plot है, यहाँ पर हर तरीके का disease में दिखा सकता हूँ आपको और यहाँ पर यह ऊपर की तरप देख सकते हैं, यह जो है, यह हलका हलका thrips है तो thrips, virus, leaf curl, अलग-अलग है, इसके अलवा दोस्तों जो mites का attack होता है, वो भी अलग है mites का जब attack होता है, तो पतिया नीची की तरप ulti हो जाती है, अगर mites के बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए, तो i button पर जाहिए, और वो वीडियो देख लिजे, detail में जानकारी आपको लगेगी, यह देखिया, ऐसे तीर्ची, मिर्ची, पत्ती लगेगी, तब इसको समझे कि यहाँ पर leaf curl का start हो गया, यह देखिये यहाँ पर, ऐसे curl, करली होना मतलब leaf curl, ऐसे इसको कहते हैं, तो यह तो हो गया leaf curl को पहचानना दोस्तों, यह सबसे जरूरी है, नहीं तो ऐसा तो हो गया, अब यह आता कैसे, तो आता है यह white fly से, जो सफेद मक्ही रहती है, यह छोटे-छोटे कीटक रहते हैं, जो sucking paste रहते हैं, अब हम पूरे तरीके से white fly को तो blame नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कहीं जारे और भी चीज़े होती है, sucking paste में वो plot पे आती है, और वो थोड़ से वो, वो लेके जाता है दूसरे पौधे को, और white fly ने एक बार अगर उस पौधे पे गया, तो वो कहां पे भी कोई भी पद्धे पे जाये और sucking करने लगा, तो वो उस पौधे में हो जाता है, तो यह बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है, तो white fly से transmission बहुत तेजी से होता है, leaf curl का, खास करके, और जहां पे leaf curl मतलब यह कब ज़्यादा बढ़ता है, जैसे कि जून से लेके, October, November में इस पिरेट पे बहुत ज़्यादा बढ़ता है, उसके बाद गर्मियों में भी बहुत पोशक वाता हो रहता है, और white fly की खास बात क्या है, कि जब 28 से ज़्यादा temperature constant रहता है, तो white fly बहुत तेजी से बढ़ता है, हमारे चैनल पे एक white fly का वीडियो है, वह आप जाके देख सकते हैं, वहाँ पे detail में आपको white fly के जानकारी मिल जाएगी, अब दोस्तों यह हो गया, white fly से बढ़ता है, reason तो पता चल गया, अब इसका रोक थाम के से करना है, अगर हम लोगों को culture में पहले बात की जाए, जो cultural practice होता है, जो हम लोग देशी style से अगर करना चाहे, तो क्या है कि yellow trap रहते हैं, वो हम लोग लगा सकते हैं, जैसे कि yellow trap लगा देंगे तो white fly उसके उपर आकरशित हो जाता है, और वो yellow trap पे चिपक जाता है, तो यह बहुत अ जाएगा, या तो उसके अंदर border cropping मतलब क्या होता है, कि जैसे कि हम मकाई के plantation कर देंगे, उसके उपर भी ज्यादा तर थिफ्स हुआ, white fly हुआ, जैसे इस हुआ, उसके उपर जाकर बैट जाएगे, आपके फसल के उपर नहीं बैटेंगे, क्योंकि वो height पे आ जाता है, उ उसके बाद आपके plot में जो घास है, घास में ज़्यादा तर भाइट प्लाय अंडे और डालते है, तो घास खरपतवार plot में अगर रहेगा, तो वो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगे आपके लिए, तो घास कोई भी फसल खरपतवार निकालिए, मल्चिंग पेपर अगर अगर बात करें तो दोस्तों आप क्या करिए, हरी मिर्च में आधरक पीस के स्प्रे कर सकते हैं, या गोमुत्र ले सकते हैं, ऐसे अलग अलग तरीके हैं, थोड़ा समय प्रैक्टिकल उसके वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, ऐसे बताने से नहीं समझ में आता है, तो प्रिवेंटियो आपको जो भी काम है करना पड़ेगा, जैसे कि आपको एसे टम आपर एक कंटेंट है, ये दवाई ये जो है, एक ग्राम प्रतीटर के साब से अगर स्प्रे करते हैं, तो वहाँ पर रोग थाम हो जाएगा, उसके बाद डाइट थरम हुआ, य ये है पेगासस नाम से आता है, तो वो भी आप स्प्रे कर सकते हैं, वाइट फ्लाइ के उपर कंट्रोल हो जाएगा, तो आगे चलके लीफ कल नहीं बढ़ेगा, तो देखिए कि मैंने बोला वाइट फ्लाइ से है, तो वाइट फ्लाइ मत मानिया, और भी वज़ा होती है ल की प्लाइट में धीरे धीरे, तो थोड़ा सा आपको लगेगा कि यार में प्लाइट के पोधे कैसे उखाड़के फेको, ऐसा सोचना नहीं है, थोड़ा भी तनकब उखाड़िये सीधा बाहर फेक दीजे, तब आपका प्लाइट बहुत ही आच्छे से रहेगा, नहीं तो बहुत ज़़ादा आपका नुकसान हो जाएगा, एक बार अगर पोधा इस स्टेज पर चला गया, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं यह, तो यह सही नहीं होगा, क्योंकि इसके डियने में पूरा चेंजस आचुके हैं, पत्तिया पीली हो चुके हैं, कितना भी नूट तरीका देखा, देशी तरीका गेखा, कई सारे तरीका, इसके अलावा आपको कुछ पता हो, तो कमेंट में बेशक आप बोल सकते हैं, जरूर, दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसे लगा, यह भी कमेंट में आप मुझे जरूर बताईएगा, और यह वीडियो प्लीज लाइक कीजिए, शेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, मिलते हैं एक और निवडिक साथ, तब तक करते रहे हैं मेहनाथ क्योंकि वावरे तो पावर हैं, धन्यवाद